शादी के लिए लड़के से जा रही हैं मिलने तो जरूर पूछें ये सवाल हम चाहे कितना भी सशक्त बन जाए और अपने सारे काम खुद से करने में सक्षम हो जाए लेकिन एक चीज ऐसी है जिससे हम अपना पीछा नहीं छुडा सकते हुए है शादी अगर आप पहले से ही किसी के साथ प्यार में हैं तो उसके साथ शादी के बंधन में बंधने में कोई परिशानी नहीं होती है लेकिन अरेंज मैरेज में सारी बाते एक डम अलग हो जाती हैं आपको किसी अंजान व्यक्ति और उसके परिवार के साथ जुड़ना होता है अरेंज हो या लवशादी जिन्दगी का सवाल है अरेंज मैरेज में बस एक समस्या यह है कि पैरंट्स के साथ भी डेटिंग करनी पड़ती है बढ़िया होगा कि आप जिस अंजान लड़के के साथ अपने रिष्टे की शुरुआत करने जा रही हैं तो उनसे मिलकर कुछ वाजब सवाल जरूर पूछने चाहिए आईए जानते हैं कौन से सवाल पूछना जरूरी होता है परिवार में सबसे करीबी कौन शादी केवल दो लोगों का मेल नहीं बलकि दो परिवारों का मेल होता है इस सवाल से आपको उनके परिवार के बारे में भी पता चल जाएगा और आप दोनों के बीच बात शुरू करने का एक मौका भी मिल जाएगा शादी के बाद क्या होगी रूटीन? आप उनके देनिक दिन चर्या के बारे में विस्तार से पूछें और ये भी जानने की कोशिश करें कि शादी के बाद वो इसमें क्या बदलाव करेंगे इस सवाल से आपको पता चल जाएगा कि आप उनके साथ कितने हग तक फिट बैठती है एसी कोई चीज जिस से समझवाता नहीं कर सकते कोई भी इनसान चाहे कितना सहजो और इमानदार हो लेकिन यह एक बहुत जरूरी सवाल है यही नहीं इस सवाल का जवाब आपके पास भी होना चाहिए क्या कभी बिल्कुल अखेले रहे हैं इस सवाल के जवाब से आपको पता चल जाएगा कि वे सिल्फ डिपेंडेड हैं या दूसरों पर निर्भर रहते हैं इस से आप यह भी जान सकती हैं कि आपके घर के कामों में वे आपकी कितनी मदद कर पाएंगे